प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल 28 फरवरी की शाम को पीएम kisan samman nidhi yojana की सोलहवीं किस्त जारी कर दी है। तो नमस्कार दोस्तों, आज हम एक बार फिर से नई Video के साथ तो हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पीएम मोदी शाम चार बजे सोलहवीं किस्त जारी कर चुके हैं। इस पैसे को डीबीटी के माध्यम से लाभार्थियों के बैंक खाते में भेजा गया है। पीएम मोदी ने महाराष्ट्र के यवतमाल में एक सार्वजनिक कार्यक्रम के दौरान सम्मान निधि योजना की सोलहवीं किस्त जारी की। प्रधानमंत्री नरेंद्र फरवरी की शाम को पीएम किसान की सोलहवीं किस्त जारी कर दी है। आपके खाते में सोलहवीं किस्त की राशि पहुंची या नहीं, इसके लिए अपना बैंक अकाउंट स्टेटमेंट जरूर चेक करें। वहीं अगर लाभार्थी सूची में नाम होने के बाद भी खाते में पीएम kisan yojana के दो हजार रुपये नहीं पहुंचते तो आधिकारिक हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। पीएम मोदी ने जारी की किसान सम्मान निधि की सोलहवीं किस्त। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 9 करोड़ किसानों के खाते में पीएम kisan samman nidhi की सोलहवीं किस्त ट्रांसफर कर दी। घर बैठे आसानी से करें ई केवाईसी, जाने तरीका। कैसे किसानों के लिए फायदेमंद है पीएम kisan samman nidhi, यह भी हम आपको इस Video बताने वाले हैं। तो आज पीएम मोदी जी ने कल पूरे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि यानी pm kisan yojana के तहत पीएम मोदी इक्कीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की सोलहवीं किस्त जारी कर चुके हैं। तो आप अपने बैंक अकाउंट चेक करा लीजिए। बता दें कि pm kisan yojana के तहत पात्र भूमिधारक किसान परिवारों को हर साल छह हजार रुपये मिलते हैं। डॉट इस स्कीम के लाभार्थियों के खातों में हर चार महीने में दो हजार रुपये की तीन किस्त ट्रांसफर की जाती है। pm kisan yojana का लाभ लेने के लिए ई केवाईसी अनिवार्य है। बिना ई केवाईसी के किसानों के खाते में सम्मान निधि योजना के पैसे नहीं आएंगे। कब शुरू हुई थी pm kisan samman nidhi yojana? pm kisan samman nidhi yojana की शुरुआत प्रधानमंत्री मोदी ने साल 2019 में की थी। इस योजना के पैसे लाभार्थी किसानों के खाते में सीधे पहुंचते हैं।